तीचरों की न्युक्ती हो गई है, बिल्डिंगे नहीं है, इन से पूछिए इनके कारकाल में, इनके साले जी ने एक आईस की पतनी को जिन्दा जलवा दिया समझती पुरि में, बिल्डिंगे खाली परी है, वहाँ पे जानवर बनते हैं, कुटे पे साब करते हैं, तो विया करने वाले लालू जिन्हों ने जेल में जाकर के अपनी अनपढ़ गवार बीबी को मुक्यमंत्री बना दिया था नवश्कार आप देखें दर न्यूस सब्टीन और आपके साथ में सुन रहे हैं, इसलक मैं दिली के कैनाट प्लेस में मौजूद हूँ उससे पहले की बार करें, उससे पहले भी लगाता है, सारणपूर में तीन से जाला जो है, पुल गिर चुके हैं, और इस पर लगाता है, विपक्ष निशाना साथ रहे हैं, नितिश कुमार पर, तो उस पर जो जनता यहां मौजूद हैं, उन पर जानते हैं कि क्या कहना चा करते थे, अभी चार दिन हुए हैं, अभी नितियस इदर आये हैं, क्योंकि बिहार का यही हाल है, अभी भी रोडों की कहालत खसता है, जो इन्होंने टीचर की जाब निकाली ती, डिवरा पीट रहे थे, यह कर दिया, वो कर दिया, कुछ नहीं है, वहाँ स्कूल ही नहीं ह बच्चे कि वहाँ स्कूल ही नहीं है, बढ़ाएंगे किसको, टीचरों की निकती हो गई है, बिrajडिन् गिर गई है, क्यालाब के पास करते हैं, लोग वहाँ के लिचेघट का बळादीक है, तो इस तरीके के चलना तब पूल है, क्योंकि जहां पर भ्रंशाचार हो रहा है सबसे बड़ा बिहार का दुरभाग गया है यूपी का भाग जब जगा तो एक बीजेपी गवर्मेंट आई है तो एक इमानदार गवर्मेंट मिली उसने बीजेपी का कुछ हद तक सुधार किया कि अभी साथ आठ एक्सप्रेस में मतलब पांच छे तो बनी रहे हैं तो दो जीने एक आईस की पतनी को जिन्दा जलवा दिया समझती पूर में आप नेट पर सर्च करिए ना तो बिहार में यही चल आता जिसको पाउस को काटो जिसको पाउस को लूटो अरे लोगों की तो बात छोड़ो जानवरों तक का चारा खा गए अभी ये जेल में गये थे ज जोटी में गवर्मेंट नहीं आएगी देखो जब से डिजिटल इंडिया हुई है दोजाए 14 के बाद में डिजिटल इंडिया हुई है जब से सोसल मीडिया का टाइम आया है यूथ है यूथ हैक्टिव हुआ है अब इन लोगों को पहले हूँ हला करके माइक से बोलके में कुछ हथ तक यहां जा सरोज ने 800 करोर फंड बाटके ब्रेन बास किया गया बोटरी दर रोगया संविदान का ड्राया गया लेकिन हमें लगता है आगे आने वाले टाइम में यह सब कुछ सही होगा लेकिन जो बिहार के अंदर है हमें लगता बहुत मुश्किल बात है जो लालू बयान बाजी करें लालू का कारकाल तो आपने देखा होगा बिहार में लोग इतने टाइम जो आप यहां बोल लहीं है बहुत बड़ी बात है वहां पे आप इतने टाइम निकलेंगी गर्दन नहीं तो पार नहीं पार नहीं तो आख नहीं अभी वहां तहज में गारी मिलेगी आपको साम को तिलक चड़ेगी सुवह आप चलाएंगे साम को छिंजाएगी यही चला है वहाँ मीडिया एक्टिव नहीं है यह वह आया था कस्य अपनाम करके वह भी पॉलिटिकल में चला गया वह भी एक्टिव हुआ हमने सोचा कुछ एक करेगा एक दो आईयस आईपियस नीचे ताली वला राय हमें रोजगार देगा नत्य चला पागल पंती बिहार के अंदर ऐसे भी कास होगा आठी भी पास रोजगार दे रहा है और बीटे रोजगार माग रहा है बियार की जंता के इतनी कि सड़क बनती है लेकिन बनते खराब हो जाती है बिहार के अंदर कुकुर्मुत्य जैसे जो कालेच खेले कुछ यूपी में भी थे अभी वो बंद हो गए हैं बिल्डिंग एक खाली पड़ी है वहाँ पे जानवर बनते हैं कुत्ते पहसाब करते हैं जैसा की दिल्ली में डिस्पेंसरी में कर रहा है जो मोहला किलीनिक बन कि तो के लालू यादाव साहबदीन को तो है कि यह उसामा रिल्लादीनू का नाम लेने लास आने वाले टाइम के बंडिएय। और आपने का लालू पर Scout लालू पर साथ तो वह है जो जानवरों का 정रा of Makes अब वो जो जानवरों कोई चारा खा गया उससे क्या रख सकते हैं उसके मतलब वो क्या है कुल मिला करके ना ब्रश्टा चार करने वाले लालू जिन्होंने जेल में जा करके अपनी अनपड़ गवार बीबी को मुख्यमंत्री बना दिया था उनका बेटा तीजसी आटवी पास वो क्या बन गया उपमुम के बर्तरी जब ऐसे लोग सत्ता पे बैठेंगे तो क्या होगा सत्ता पे ऐसे लोग बैठेंगे तो ब्रश्टा जारी करेंगे आप देख रहे होगे ने धड़ा धड़ पुल गिर रहे हैं तो ये इनके करे वे ब्रश्टा जा रहे हैं वो आप गिर रहे हैं और उनका पता भी चल रहा है कि बिहार में इन लोगों ने क्या काम करा तो बिहार की अगर राजनीती चमकानी है तो योगी जैसा बुख्यमंत्री वहां पे बैठना चीए जो कि बिहार की जनता को भी आगे बढ़ाए और बि जाजी यह कहते हैं कि 300 पे ऐसे है कि मुझे यह पसंद नहीं थे ठीके ना तो उनकी जो बढ़िया है पबलिक में जो जी के चार काम पूच रहे हैं देखे योगी जी का जो काम है आतंकवाद उन्होंने खतम कर दिया वहां से गुंडा राज खतम कर दिया माफिया राज ख कि मेरे को माफ कर दो जी ठीके मैंने नहीं करा यह और आप मुझे जो भी कर सकते हैं वह करो आज महला सुरक्षित है खुले आम गूम सकती है नहीं तो पहले उसमें गूम नहीं सकती थी और होता क्या था एक ही काम होता था इधर दलीत आगे मायावतिया गी तो दलीतों का बोल बाला इधर अखलेश यादव या मुलाहिम से यादव आगे तो यादवों का बोल बाला तो यहीं गुंडाराज चलता था यही अपने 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 आज कम हुआ है माँ आपकी इनकी बात से अगरी करता हूं कि गुंडाराज कम हुआ है लेकिन गुंडाराज कम कहा हुआ है देखो गुंडा लोग जो भी हैं वो सरकार के सुईदाओं का फाइदा उठाते हैं पहले यादव गुंडे थे आज दूसरे गुंडे आप यह मत मानों कि यूप अगरे देखती शासन के खामिया नहीं किना सकता उसको इस देश में रहने का है की नहीं है आप समझो उन्होंने क्या किया है उन्हों दूसरे तरी राज चालू करती है आप समझो आज आप पुलिस खाने में चले जाओ यूपी के पहले जो काम एक जार उपे में होता था इस में होता है फूलित जाओ कि यह कहना चाहता हूं जैसे हमारे अधर्णी आपनियाजि कह रहे हैं कि योगी जी के इसमें वुभाथ कम यह है मोदी जी के शासन में भी बहुत कम यह इदि कोई भी व्यक्ति ऐसी टिपटनी करता है बिलकोल होसकता है वह सही कह रहे हूं ज कंपेर टू मायवती और अखिलेश और मुलायम इस गौवर्मेंट इस वेरी वेरी गुड बेटर उसके बाद उन्हें कहना चाहिए कि हाँ हलाकि इनमें फिर भी कुछ कमिया हो सकते हैं पहले उन्हें परशंसा करना नहीं पहले आपको परशंसा की परशंसा की एक लाइन जर जिस प्रकार से योगी सरकार ने ध्वस्त किया है वैसा काम कॉंगरेस तो सोड़ी हमत ना मुलायम सिंग यादव ने कभी किया उल्टा हुव मुलायम सिंग की सरकार ने तो आतंगवादियों से मुकदमे अटा लिये थे वो तो जब हाई कोट का डंडा तो उन्हें मुकद तो पहले की सरकार चलें उनसे योगी जी का ठीक है लेकिन आप किसी जिसको 100% पर प्रफ़र पता रहें वो गलत है अप एक बास समझो यह दी आप एक इंदूद्व लेके चलेंगे आप मुस्लिम्स को लेके चलेंगे या इसायत को लेके चलेंगे जैसे राएल गांदी न योगी मेरे बच्छों और सब्सक्राइब कर रहा हूं और जो नहीं करेंगे मेरा कहना मतलब है हिंदु संप्राइक नहीं देख लेकिन हो एक मुस्लिम है मोई रिकॉर्ट मेरे सब्सक्राइब दाली मुस्लिम है मैं कोई भी बात जो करूंगा आपका चैनल मुझे तर स्व prawdो नियुम कि मreण है मेरे नीज चनल पर इस वो नार्ट वाइट मिले गी मैं कीसी पार्टी का कारिय करता नहुं हां मोदी और योगी जिका मैं परसनल फेहनं लेकिन इसका मतलव यह नहीं कि वह गलत करें इसका में इसका है यह किया है कि 22 जनुरी के बार जो राम मंत्र का उन्हों ने उद्गाटन किया मैं यह कहता हूं राज्तान में 11 शीटे हमने हर हुआ हैं मैं जाट महासभा का आज वर्ड जाट महासभा का आज हुन से थे रहूं और आज नहीं 1988 से हूं इन लोगों का जन्यूमि नहीं ही नहीं हुआ हुआ होगा यह जो टिक्के लगाए गूमरे ना इनका जन्यूमि नहीं हुआगा मैं आल वर्ड जाट मास भगा आज हिल उन से दिनुगे मैं आपको मेरी चली ब início भी भी दूगा लेकिन जो प्रोग्राम इन्होंने बाईस जन्दूरी के बात किया कि हम संग वाले हैं बाईस इस देश में संग वाले हैं नो इस देश का किसान मजदूरी यदि नहीं है तो कुछ भी नहीं है करोना काल आपने देखा है है यह ती यहृधि मैं किसान हूं हो शक्ता है मुझे किसान नहीं माने लिगन मैं किसान हूं हमै आ inviting मेरे बच्छों मुने से निकाल दिया कि मुझे पता है कि किसानी और मुझुलिव है लेकिन में इर और छुब चला और चला के कहना चाहूंगा पहले तो मैं आपको बता दूँ कि मोदी जी हारे नहीं है कोई 11 लाता है कोई 3 कुछ लाता है कि लाता है फाइस्तानी में हमने ठीका है ना क्यों टीका है नहीं यह दग्याइब करते हैं क्या है यह है कि बाई जंदरी को मेरे को दो बंदे मिले थे यहां उन्होंने मेरे हाट से शिर्राम का जंडा था मैरे पास उन्हों छिन लिया उन्होंने का हम संक्ष है है मैंने का आप बेटा तेरो को हम बताएंगे संग का मतलब अगर संके दो व्यक्तियों नेमान लिया जाए मेरको जूठ लग रही है बात अगर चीन लिया जंडा तो पूरा संग खराब हो गया मैं दो बाते कहना चाहूंगा एक केंद्रिक सरकार के लिए यह मोदी जी की बहुत बड़ी जीत है समझने का नजरिया अलग-अलग होना चाहिए आप इस चीश को समझे तिसरी बारी मोदी जी दो सो चालीज सीट लेके आ रहे हैं मात्र चालीज से अब 30 सीट कम अपने पहु करेंगे एक जमाने में उत्तर प्रदेश के लोगों ने मायावति को पुन बहुमत दिया उसके बाद अखिलेश आदो को पुन बहुमत दिया योगी जी को पहली बारी जब इससे पहले लगबख साड़े 400 आश्पास योगी जी को पहली बारी तीन सो बारा दूसरी बारी 400 के आश्पास आया तो अब यह देखिए आज का जो यंग जनेर से ने यंग ओटर है लोगों को क्लीन क्लीन अला एलाव कर रहा है कि आप जाके वहां पर क्लीन तरीके से राज करिए सासंग करिए मोदी जी पहली बारी आए पुल मोमας से तीसरी बारी अगर 240 आये डिये बहुत बड़ी अच्पितलों कर रहे हैं पिछले तीन या चार दिन के आप लोग सभा का कारवाई अगर देखेंगे जो आवाज उनका पहले जिस तरिके से होता था दबे आवाज में बात करते हैं संसद में लोग सभा के अंदर आज गेट में वही विपक्ष की सटड़िके से कुछ बाते दो पॉइंट्स की बोल र रहे हैं उनको इस चीज़ को थोड़ा सा अपनी भूमका को समझना पड़ेगा एक विपक्ष का बहुत बड़ा रोल है मैंने पढ़ा था कि शुक्रात एक बहुत बड़े दार्शनिक थे उन्होंने कहा था सत्ता रोटी हमेसा पलटते रहना चीए सत्ता रोटी हमेसा पलटत फिरोषा करेंगे अपने आद में पर रोटत आरे यह के लिए था सु को आज दर्समिक नहीं अजह करते हैं आज आपक्ष का मैंने कहते हैं मैं भाई साब की तरह मोदी जी का प्रसंशक हूँ यहूजी का प्रसंशक हूँ लेकिन इनके ऐस इनके बास सामत हो फिए एहंकार कर रहे हैं उनको आज के डेट में पहली बारी पिछले 15-20 साल से राजनीती कर रहे हैं हमारे देश के अंदर लेकिन पहली बारी उनको एक इंपोर्टेंट पद मिला है विपक्स के इस बात का इंपोर्टेंट है मैं कह रहा हूँ इस देश का दुर्भाक है कि राउल गांदी जैसा बेवकूब और निक्रिष्ट वेक्ति विपक्स में बैठा हुआ है और मैं आपका बता हूँ कि 1997 से मैं अकेला नहीं हूँ चोदी चंशी में एक रेली की थी यहां किसान रेली मैं उसका सद्देश्य हूँ मैं यह कह रहा हूँ कि यह दी मोदी जी के पास थोड़ा सा भी हूमर ओप सेंस राजनिती घो है तो हम जैसे आत्मी को आगे प्रमोट करे मां आपको एक बात ह क्योंकि आप क्या समझते हैं मोदी जी संके वज़े से नहीं हम कम से कम 11 लाख बंदे यहां के ठोगे थे उन्होंने सबत खाई थी जब तक इस गांधी कोंगरेस को दफन नहीं कर देंगे हम ना सांस से बैठेंगे ना चैन से जीएंगे मैं यह बताता हूँ लेकिन लेकिन जैसे चानिके ने कहा था यह मेरी बाइट आप समझो जैसे चानिके ने कहा का विदेशी माता का पुत्र कभी भी देशी नहीं हो सकता वो उसने साबित कर दिया यह पर किसे नेता बनते ही अरे किस बात का घमड है जो आदमी 9% बोट लेके बैठा हुआ था और उसको 8,5% मिल गई क्या समझ जो अपने आपको इदर ही हम अपना जो है आज का शो खतम करते हैं और वही दिखते रही है दर यूसप टिंग करवन के साथ में सुन देखा